मेकिन बिहार से चमक रहा भविष्य, मिल रहे रोजगार, बढ़ रहा राजिस्व, उद्योगों से सज रहा नया बिहार, इन्वेस्टमिंट का बहतर डेस्टिनेशन बन रहा बिहार बिहार, हमेशा से महनत कश्ट लोगों के लिए जाना जाता है, यहां के लोग इसका प्रयोग अपने ही राज्य में कर सकें, इसके लिए मानने मुख्यमंत्री श्री नितीश कुमार जी के कुशल मेत्रित में, बिहार ने प्रदती की वो राह पकड़ी है जो प्रदेश में औ बिहार में उद्योगों की स्थापना और निवेश की नई लहर को गती मिली, और द्योगिक नीती में सुधार, धाचागत विकास और रोजगार के अकसरों की वृद्धी ने राज्य को विकास के पत पर आगे बढ़ाया, बिहार में टेक्स्टाइल, खाग प्रसंसकरन, और उर्जा छेत्रों में उलेखिये सफलता प्राद की, रोज का अताजा यही समाचार है, बिहार में भईया रोजगार की बहार है, क्योंकि बिहार में अब और द्योगिक क्रांती हो रहे हैं, बिहार में कहीं एथिनॉल के बड़े प्लांट लग रहे हैं, तो कहीं बुनक बिहार की अफधारना मील का पत्थर साबित हो रहे हैं, माननीय मुख्यमंत्री श्री नितीश कुमार जी के नेत्रत में 2016 में बिहार और द्योगिक प्रोजसाहा नीती बनाई गई, परिनाम यह हुआ कि निवेशकों ने बिहार में निवेश करने की दिलजस्पी दिखानी और देखते ही देखते राज में व्यापार का अच्छा महौल बनता गया, जिसका आज परिनाम यह हुआ कि बिहार में 236 निवेशकों ने 36,000 कड़ों रुपे के निवेश की खोशना की, बिहार के साथ जिलों में जल्द ही उद्योगों की मुनियाद रखी जाएगी, जिस अधिक लोगों को रोजगार के अफसर बिलेंगे, आज राज में मुख्यमंत्री उद्यमी योजना के चैनित हजारों उद्यमी लाखों रोजगार स्रजित कर रहे हैं, निटीश जी के प्रियासों से ही बिहार के सभी ITI को सेंटर ओफ एक्सिलेंस बनाकर उद्योग छेतर की Advanced Technology एवब नए उद्योग की जरुरतों के अनुसार युवाओं को प्रसिक्षित किया जा रहा है, मुख्यमंत्री निटीश कुमार के नेतित में बिहार में और द्योगिक क्रांती की बयार चल चुकी है, बिजली, पानी, सड़क, स्वास्त, सिक्षा के साथ-साथ अब उ झाल